एफायार ना लिखने पर सीधे IPS पर भड़क गई योगी देखिए फिर क्या हुआ योगी ने IPS को दी चुनावती कहा राजनेती करनी है तो वर्दी छोड़कर मैदान में आओ देखाना दोस्तों कैसे मुख्यमंतरी योगी अपने राज्य के IPS को डाट रहे हैं और उन्हें यहां तक कहा दिया कि अगर तुम्हें ठीक से काम नहीं करना है और पाटी पाटी खेलना है तो तुम मैदान में आओ और लड़ो चुनाओ तो इस तरह से योगी का गुस्सा देखने को मिलता है अब आप कॉमेंट करके बताईए कि मुख्यमंतरी योगी का इतना कड़क एक्शन लेना बड़े बड़े अपरादियों पर सही है या फिर IPS को इस तरह से पब्लिक में डाट नहीं लगानी चाहिए कॉमेंट करके हमें जरूर बताईएगा दोस्तों हमा लेकिन अगर पुलिस की नवकरी करनी है तो पुलिस की मर्यादा और वर्दी की मर्यादा में रहिए बता दे कि यूपी के एक ठाने में पुलिस एफायार नहीं लिख रही थी तो सीधा मुख्यमंतरी योगी जी वहां पहुँच गए और उन्होंने उस ठाने के IPS सही तमाम अपरादियों से है उनके बारे में तुरंत जानकारी निकाल कर उन्हें सस्पेंड कर दिया जाए इसके साथ ही मुख्यमंतरी योगी ने ये भी कहा कि अगर ऐसा कुछ करने में लापरवाही की गई तो मैं लखनव में ही बैठा हूं कोई हलका फुलका मुख्यमंतरी नहीं और ऐसे में पुलिस या तो खुड करवाई करे या फिर अपने उपर होने वाली करवाई को जहिलने के लिए तयार रहे उन्हें सकती से कहा है कि पुलिस अधिकारी सभी लोगों के शिकायतों को समय पर दर्ज करें और उन से दोस्ताना दहवार करें तो दोस्तों इस तरह से मुख्यमंतरी योगी ने सक्त तेवर दिखाते हुए पुलिस से ये साफ कहा दिया है कि कोई भी एफायार दर्ज करवाने आये तो हर हालत में एफायार दर्ज होनी चाहिए क्योंकि मैं लखनव में ही बैठा हूँ और कोई हलका फुलका मुख्यमंतर करें बलकि दो घंटे के अंदर उन पर करवाई भी की जानी चाहिए ऐसे में अगर पुलिस ने करवाई करने में देर की तो वो पुलिस के खिलाब सक्त एक्सल लेंगे और यहां तक कि पुलिस को उनके पद से बरखास्त भी कर दिया जाएगा तो दोस्तों मुख्यमंतरी जोगी ने जिस तरह से उत्तर परदेश में पुलिस को काम पर लगा रखा है क्या यही मॉडल पुरे देश में भी लागू होना चाहिए आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और 37 वीडियो को शेयर भी जरूर करिएगा धन्यवाद